लोबिया फली की सब्जी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे दोस्तों। लोबिया फली की रेसिपी बताएंगे आपको। ये सब्जी खाने में बहुत टेस्टी होती है, आप चाहे इसको चावल के साथ खाएं चाहे रोटी के साथ। तो यहाँ पर हमने आधा किलो फलियाँ ले ली थी और इसको हमने छोटा छोटा काट लिया है। और इसको बनाने के लिए हमने प्याज लिया है। यहाँ पर हमने एक बड़ा प्याज ले लिया है, दस से बारह लहसुन की कलियाँ ले ली हैं और यहाँ पर दो हमने लाल मिर्ची ली हैं सूखी वाली। इसमें जितना ज़्यादा लहसुन डालेंगे उतनी ज़्यादा टेस्टी सब्जी बनेगी दोस्तों। यहाँ पर हमने कढ़ाई को गर्म कर लिया है और कढ़ाई में हमने दो चम्मच सरसों का तेल डाला है। और जब ये हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें प्याज, लहसुन और सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। जब ये प्याज, लहसुन और लाल मिर्ची हमारी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तब हम इसमें कटी हुई लोबिया डाल देंगे और डालने के बाद इसको हम दो से तीन मिनट तक ऐसे ही चला चला कर भून लेंगे। और भूनने के बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। मसाले इसमें बहुत ज़्यादा नहीं पड़ते हैं, बहुत हल्के मसाले में हम ये सब्ज़ी बना रहे हैं। और इसमें अगर आप हल्के मसाले डालेंगे तभी ये आपको ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो यहाँ पर हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर ले लिया है और आधा चम्मच से भी कम हमने लाल मिर्ची पाउडर लिया है। और यहाँ पर हमने गरम मसाला नहीं डाला है, हमने ये खड़ा हुआ जो हमारे घर पे पिसा हुआ कुटा हुआ मसाला है वो हमने यहाँ पर डाल दिया है। और इसमें स्वादानुसार नमक हमने डाल दिया है और इसको हम चला देंगे। चलाने के बाद हम इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे, ना ही हम इसमें टमाटर डालेंगे। हम इसको ऐसे ही सूखा सूखा बनाएंगे। इसको हम ढक देंगे दो से तीन मिनट के लिए हम इसको ढक देंगे और उसके बाद दोबारा से हम फिर से इसको एक बार और चलाएंगे। तो ये सब्जी हमने ढक दी है और ढकने के बाद हमने दो से तीन मिनट के बाद फिर से ढक्कन को उठाया है। फिर से हम इसको चलाएंगे और चलाने के बाद हम फिर से ढक्कन लगा देंगे। अभी ये सब्जी हमारी पकी नहीं है, बिल्कुल आधी पक चुकी है। तो इस बार ढक्कन लगा देंगे तो दोबारा से हम फिर से दो तीन मिनट के बाद ढक्कन को हटाएंगे। तो ये हमारी सब्जी आप लोग देख सकते हैं पककर तैयार है। और ये सब्जी बनाना बहुत आसान भी है और बहुत जल्दी भी ये सब्जी बन जाती है। तो देख सकते हैं इसको हमने उठा के देखा है दबा के, तो ये हमारी जो लोबिया है अच्छे से पक चुकी है। और ठंडा होने पर आप इसको दूसरे बर्तन में भी पलट सकते हैं या आप चाहें तो इसी कढ़ाई में भी रखे रहने दें। तो यहाँ पर हम इसको दूसरे बर्तन में पलट लेंगे। दोस्तों ये सब्जी चावल के साथ बहुत टेस्टी लगती है। अगर आप दाल चावल बनाए हैं तो आप इस सब्जी को भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। दाल चावल रोटी के साथ आप इसको खाइए तो ये बहुत स्वादिष्ट लगती है। बच्चे हों या बड़े सभी इसको बड़े चाव से खाते हैं। तो ये रेसिपी हमारी कैसी लगी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक भी करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए।